तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टार्ट करते हैं that how to choose an activation function, इसके ऊपर बात करते हैं और activation function को चूज करते वक्त हमें कौन-कौन सी चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, आवाज़ आपको ठीक आ रही है मेरी? मुझे चैट में बताइएगा, क्योंकि अक्सर लोगों की तस्वीरें जो है ना मेरे पास रुक गई हैं या वैसे कैमरे बंद हैं उनके। यूजुअली कुछ जनरल रूल्स होते हैं टू यूज activation function, जैसे use sigmoid function in output layer, use tan h in all other places. कुछ रूल्स हैं भी अवाम ने बनाए हुए हैं रिसर्च की बेस पे, but both of these have vanishing gradient problem जो हमें पता है। Therefore ReLU can be used in case of both above, यानी कि आउटपुट या इनपुट लेयर में, आउटपुट या सॉरी हिडन लेयर के अंदर। अब मुझे बताएं कि अगर रेलू हम आउटपुट या हिडन लेयर में यूज कर सकते हैं तो इसका मतलब है ReLU is most probably use function for hidden layers. ठीक है, रीजन क्या है, आउटपुट के अंदर इसे हम यूज कर सकते हैं लेकिन हिडन में बहुत ज्यादा यूज होता है because of its जो शेप है और इसकी जीरो टू इन्फिनिटी की जो वैल्यूज हैं। ठीक है, लीनियर के अंदर हमें फाइनली हिडन लेयर्स में से आउटपुट मिल जाती है from input features to hidden layers जो हमारी कैलकुलेशन होती है। तो उसमें हमें एक वेक्टराइज फॉर्म में कोई चीज चाहिए होती है जो आगे ट्रांसफर करे activation function. तो इसका मतलब है हमारे पास कभी-कभी दो activation function use होते हैं, कभी तीन, कभी चार, depends on the hidden layers. एक हिडन लेयर में होगा, एक आउटपुट लेयर में। ठीक है, तो अगर पहले ही क्लासिफिकेशन कर ली तो आगे क्या करना है आउटपुट में भाई? इसका मतलब क्या है कि क्लासिफिकेशन का या जो हमें फाइनल आउटपुट देते हैं प्रोबेबिलिटी की बेस पे, we will use those in the last output layer. जो हमें एक वेक्टर फॉर्म में या हमें एक कंटिन्यूअस वेरिएबल देते हैं, we will use them in hidden layers. Let's see. Computationally effective math due to its simplicity, that's why we use ReLU in the hidden layers. And however, it has also vanishing gradient problem, but we can use ReLU and parametric ReLU to reduce that vanishing gradient issue. या हमारे पास जो लास्ट पे डाइंग रेलू का इशू था। अब हिडन लेयर के अंदर न्यूरल नेटवर्क वो रिसीव करता है इनपुट फ्रॉम अनदर लेयर, वो अनदर हिडन लेयर भी हो सकती है। अगर हम ग्रीन की बात करें तो ये भी लेयर हो सकती है या हमारे पास फीचर से भी इनपुट आ सकती है। And provide output to another layer such as another hidden layer और एन आउटपुट लेयर। तो अगर हम इसकी बात करें तो ये आउटपुट को आउटपुट दे रहा है, इनपुट ले रहा है हिडन से ही। ठीक है, तो इसका मतलब अगर यहाँ पे हिडन है, यहाँ पे भी हिडन है, then we can use two activation functions in each layer. ठीक है, a hidden layer does not directly contact, uh, contact input data or produce output from a model, at least in general. ठीक है, a neural network may have a zero or more hidden layers.
एक वो वाला न्यूरल नेटवर्क जिसमें कोई भी हिडन लेयर नहीं है, हम वो भी बना सकते हैं। एक वो भी बना सकते हैं जिसमें ज्यादा हिडन लेयर्स भी हों, ठीक है, जिसको मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन भी बोलते हैं। Typically a differentiable non-linear activation function is used in the hidden layers of a neural network. This allows the model to learn more complex function that a network trained using a linear activation function. हम क्या करते हैं, हम ये कहते हैं कि हिडन लेयर्स के अंदर हम यूजुअली यूज नॉन लीनियर वाले को करते हैं ताकि आसान आउटपुट आगे मूव करे। अगर हम कॉम्प्लेक्स ही करते जाएंगे चीजों को, then we need to have more computational power और हमें मोर कैलकुलेशन की जरूरत पड़ेगी एट द एंड। इस वजह से हिडन लेयर्स के अंदर हम नॉन लीनियर को यूज करते हैं। तो most widely use activation function for hidden layers कौन से हुए? ReLU, sigmoid and tanh, most widely use. लेकिन जो मोस्ट कॉमन है, एक अगर मैं बात करूं तो वो रेलू है, ठीक है, तुक्का, गाइड, जुगाड़, जो भी आप समझें, वो रेलू है। Simple to implement and effective at the overcoming the limitation by sigmoid और tan h। जो इन दोनों में प्रॉब्लम थी ना, वो रेलू में नहीं है, तो इसका मतलब अगर इन दोनों को यूज करना उससे बेहतर है रेलू को यूज कर लें, ठीक है। और ये लेस ससेप्टेबल है तो वेनिशिंग ग्रेडियंट ओके हो गया, क्योंकि रेलू और पैरामेट्रिक लीकी दोनों की हमारे पास जरूरत है। Then how to choose the best activation function, इसके पीछे बहुत ज्यादा पेपर्स भी पड़े हुए हैं और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हिडन लेयर के अंदर a neural network will almost have the same activation function in all hidden layers। यानी कि अगर आप पांच हिडन लेयर्स बना रहे हैं तो यूजुअली आप क्या करते हैं, पांच के पांच सेम activation function को रखते हैं, ठीक है। Traditionally, the sigmoid activation function was the default activation function in 1990s in hidden layers. सही है? Perhaps through the mid to late 90s, मतलब 1990 से पहले, हम लोगों, काफी लोगों के पैदा होने से काफी देर पहले की बात है, या कुछ लोग बच्चे थे उस वक्त, तब sigmoid activation function hidden layers में यूज होता था, जब लोग न्यूरल नेटवर्क को स्टार्ट मैथमेटिकली स्टार्ट किया था काम करना। लेकिन मिड नाइंटीज टू 2010 तक tanh function was default activation function for hidden layers, ठीक है। अब सिग्मोइड से अच्छा tan h हुआ इसका मतलब, क्योंकि पहले सिग्मोइड था, फिर tan h आ गया हिडन में, अब हमारे पास रेलू आ गया। सो वी नो कि क्यों हमारे पास पहली प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने का सोल्यूशन आ रहा था। ये बुक है Deep Learning, 2016 में पब्लिश हुई है, उसका पेज नंबर 195 की ये कोटेशन है जो मैंने यहाँ पे पेश किया आपके सामने, ताकि आप अगर उसमें इंटरेस्टेड हैं तो ये पढ़ भी सकते हैं। अच्छा।
ये चीज याद रखनी है बार बार, वैनिशिंग ग्रेडियंट यानी कि एक्सट्रीम वैल्यूज को ये डील नहीं कर पाते दोनों फंक्शन, ठीक है, रेलू कर पाता है, इस वजह से ये प्रॉब्लम हमारे लिए ज्यादा करते हैं। तो हिडन लेयर्स में रेलू सिंपल सी बात है, यूज करते जाओ, आगे चलते जाओ, ठीक है। अब आपको इस, इसका आंसर मिल गया होगा कि हिडन लेयर्स में कौन सा यूज करना है। ReLU is the best, sigmoid और दूसरे भी अक्सर लोगों ने किए होंगे, it, it can also help you in that way. How to choose the best activation function in hidden layers, उसकी और भी कुछ एग्जांपल्स और कुछ पॉइंट्स है जो मैं आपको बताना चाहूंगा। मॉडर्न न्यूरल नेटवर्क जो आजकल के दौर के हैं, with common architecture such as MLP यानी कि मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन, एक दो तीन चार पांच छह सात, multi layer in hidden layers, या सीएनएन, वो क्या करते हैं, रेलू या रेलू के एक्सटेंशंस को यूज करते हैं। उसकी रीजन मैंने आपको बता दी, वो गलती नहीं सहना पाते, वो कहते हैं कि हमने गलती नहीं बर्दाश्त करनी जो ग्रेडियंट की है, वैनिशिंग ग्रेडियंट की। आरएनएन जो है हमारे still commonly use tan H और सिग्मॉइड activation function और इवन बोथ। रीजन क्या है, जब हम, हम आरएनएन की तरफ जाएंगे then I will show you कि उसकी रीजन क्या है, क्योंकि वहां पे डेटा डिफरेंट टाइप का होता है हमारे पास रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क्स के अंदर। सो उस डेटा की बेस पे हम सिग्मॉइड या टेन एच को यूज करते हैं, ठीक है। For example the long short term memory यानी कि LSTM commonly uses sigmoid activation for recurrent connections and tanh activation for output, ठीक है। उसकी रीजन क्या है, we will see that. Usually ये क्यों हम करते हैं, we will see that whenever we are going towards the long short term memory, LSTM का मॉडल जो आपको बेहतरीन तरीके से आगे बता देंगे। फॉर नाउ हमें पता चल गया कि किस प्रॉब्लम किस नेटवर्क के अंदर कौन सा activation function use करना है इन हिडन लेयर्स, ठीक है। अब अगर मैं मिसाल दूं ना, सिंपल एक जुगाड़ आपको बताऊं, तो एमएलपी यानी कि मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन जिसके अंदर artificial neural network with multiple hidden layers, ReLU को यूज करें, सीएनएन में भी रेलू को, और रिकरेंट के अंदर आप टेन एच एंड सिग्मॉइड को यूज कर सकते हैं। जुगाड़ in hidden layers. How to choose an activation function for hidden layers, ये आपके सामने एक मैंने छोटी सी तस्वीर डिजाइन की हुई है, इट मे हेल्प यू। आप अगर इसका स्क्रीनशॉट ले लें, मैनू ना कहो कि सेंड कर दें हमें, आप खुद ले लें एक स्क्रीनशॉट। सादा तरीका, नहीं पता लग रहा कौन सा यूज करना है, मल्टीपल यूज करके बेस्ट वाला चूज कर लो भाई, परेशानी की तो बात ही नहीं है ना, जैसे हम पिछले मॉडल्स में करते हैं। बट आउटपुट लेयर्स का इशू है, यू शुड नो कि कौन सा फंक्शन आउटपुट लेयर के अंदर यूज होता है। हमारे पास तीन किस्म की आउटपुट होती है, मैं कल भी बताई थी, आज दोबारा से रिपीट कर रहा हूं। पहली किस्म की आउटपुट कॉन्टिन्यूस नंबर यानी कि रिग्रेशन प्रॉब्लम की आउटपुट जिसके अंदर आपके पास एक न्यूमेरिक वैल्यू आती है, you will use linear activation function for that problem with one neuron in the output layer.
लॉजिस्टिक या सिग्मॉइड यानी कि बाइनरी क्लासिफिकेशन के लिए यूजुअली आप सिग्मॉइड फंक्शन को यूज करते हैं, एक ही लेयर होगी लेकिन sigmoid function. Multi class classification के लिए कौन सा करेंगे? सॉफ्ट मैक्स। सिंपल, तीन हमारे पास चीजें आउटपुट की, तीनों आपके सामने, तो जुगाड़ बन गया, हमने कौन सा कब कहां पे कैसे यूज करना है, ठीक है। अब एक और बात, अक्सर औकात लीनियर activation function आपका जो है वो आपको माइनस में वैल्यू देने लग जाता है जो आपको नहीं चाहिए। You can also use ReLU in previous one, तो ये लीनियर activation function उसको कुछ कर ही नहीं सकता, तो मतलब वो पीछे ही हिडन लेयर के अंदर ही पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जानी है, ठीक है। सो आपको एंड पे यूज करने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको बताया कि ये नो activation function होता है, तो आपको ये पता है कि ये कोई इतनी बड़ी चेंज नहीं लाता, सिर्फ आइडेंटिटी वन के साथ मल्टीप्लाई कर देता है। आपको रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन का पता है, so I am not going in details के क्लासिफिकेशन क्या है, रिग्रेशन क्या है। सिंपली अगर आपने कैटेगोरिकल वेरिएबल को करना है तो क्लासिफिकेशन, रिग्रेशन तब है जब आपने न्यूमेरिक को करना है, ठीक है। और रिग्रेशन के लिए वन लीनियर activation function है, क्लासिफिकेशन के लिए सिग्मॉइड या सॉफ्ट मैक्स है, ठीक है। और यही चीज है जब आप activation function को चूज कर रहे होते हैं, अगर आपने मल्टी क्लास में सिग्मॉइड लगा दिया तो उसे कहना यार ये रेड रेड एरर आ रही है, ये क्यों आ रही है। या आपने कहना है कि मेरे पास तो क्लासिफिकेशन में दो क्लासेस करनी है, मैं सिग्मॉइड यूज करूं या मैं सॉफ्ट मैक्स करूं। सो अगर बेसिक थ्योरी नहीं पता, कोड आपको गलत भी मिल गया तो आपने कहना ये ठीक है। So be careful when you are choosing this. ठीक हो गया नहीं? इसमें भी वही चीज है बार बार लिखी हुई, मल्टी क्लास और मल्टी लेवल क्लासिफिकेशन और so on and so forth. Okay, activation function for output layer कैसे चूज करना है, प्रॉब्लम टाइप को देखना है। अगर रिग्रेशन है तो सिंपली चले जाएं लीनियर activation function की तरफ। क्लासिफिकेशन है तो चेक करें कि बाइनरी है, सिग्मॉइड यूज कर लें। मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है तो सॉफ्ट मैक्स कर लें। मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन है तो आप सिग्मॉइड एक्टिवेशन कर लें। अब इन दोनों में आपने फर्क देखना क्या होता है। That is your short kind of assignment कि मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन और मल्टी मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन में क्या फर्क है। ये सिर्फ दिमाग की गेम है, जरा इसको समझिएगा और मुझे एक छोटा सा मैसेज कर दीजिएगा टेलीग्राम पे afterwards. What is the difference between multi class classification versus multi label classification? ये मैंने हिडन का आपको बता दिया था शॉर्टकट, ठीक है। ये आपका आ गया आउटपुट का। तो ये दोनों आपके पास स्क्रीनशॉट अगर आपने लेने हैं तो ले सकते हैं, otherwise it's fine, you know better than me now कि आउटपुट में क्या आ जाना है।
ओके जी, ये है जी पूरा चार्ट। एक मैंने इसमें से मिस किया जिस which is called exponential linear units, वो आपने खुद करना है activation function जो मैंने आपको नहीं पढ़ाया, जो मैंने स्टार्ट में आपको बता दिया था कि देयर इज वन फंक्शन जो आपने खुद से सर्च करना है और उसके निटीज एंड ग्रिटीज देखनी है। तो जाहिर बात है ना, एक आधा आप खुद करेंगे तो फ्यूचर में अगर कोई activation function आ गया तो आप उसको इसी टेबल में ऐड कर सकते हैं कि भाई इसमें ये प्रॉब्लम हुई थी। ये एक चार्ट है जिसके अंदर advantages, disadvantages, common use, activation function क्या है एंड बाकी सारी चीजें इसमें दी हुई हैं। कौन सा टाइम कंज्यूमिंग है, कौन सा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, कौन सा अच्छा परफॉर्म करता है, किसके अंदर कौन सी कैलकुलेशन होती है, हिडन लेयर में कौन सा यूज होता है, आउटपुट लेयर में कौन सा यूज होता है। ये एक पूरी गाइड है activation function की, ठीक है। मतलब ये कि जिसने पिछले सारे लेक्चर सुने हैं वो सिर्फ ये गाइड अपने पास सेव रख ले, स्क्रीनशॉट लेके, at the end it will be really helpful for you and you can learn many thing from here. तो कभी भी activation function पिंच करने की जरूरत, सॉरी फिक्स करें, अम, लगाने की जरूरत पड़ी इन न्यूरल नेटवर्क, तो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। ओके, होपफुली आपको ये समझ आ रही है कि यहाँ पे चल क्या रहा है, ठीक है। ये वही सारी बातें जो हमने की हैं, यानी कि सिग्मॉइड फंक्शन है which predicts the probability as output, tan H है hidden layer of neural network में यूज होता है और आउटपुट इज जीरो सेंटर्ड। आपको पता है क्यों जीरो सेंटर्ड है। रेलू है hidden layer of neural network में यूज होता है, कंप्यूटेशनली एफिशिएंट है, एक्सेलरेट करता है कन्वर्जेंस को। क्यों? क्योंकि काफी चीजें तो मिस कर देते हैं ना। एंड आगे सारे जो भी हैं आपके सामने। ओके, अनदर असाइनमेंट, यही चीज जो आपको मैंने स्क्रीनशॉट भेजी है, अगर आप खुद से एक, एक दफा पेन के नीचे से गुजार लेंगे ना, यकीन माने यहाँ पे आपके वो एक दफा नक्श हो जाएंगे अगर आप खुद से लिख लेंगे। ये पूरा चार्ट पकड़ के एक दफा याद करें और एक पेज पे खुद से लिखेंगे सिग्मॉइड यहाँ पे होता है बिना देखे, ठीक है, तो ये आपको एक अच्छी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। तो आप फिर बाद में जब ये कर लेंगे एक दफा तो उसका मुझे आप स्क्रीनशॉट भेज के सेंड कीजिएगा और आपको ये याद रहेंगे। फिर आपने सभी के मैथमेटिकल फॉर्मूला एक शीट पे लिख के रख लेने हैं पेंसिल के साथ और कोशिश करें खुद से रिजॉल्व करने की, उनके advantages and disadvantages and so on so forth, ये जो चीजें हैं। इससे क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। मैथमेटिक्स कंप्यूटर पे लिखी नहीं जाती सही तरीके से और ना ही समझ आती है। ये जब तक पेंसिल से ना गुजरे मैथमेटिक्स की समझ नहीं आती। सो अगर आप एक दफा फॉर्मूले लिख के रख लेंगे ना, जैसे मैंने यहाँ पे प्रिंट किए हुए थे, तो वो लिख के रख लेंगे तो आपको याद हो जाएगा, और बार बार इनको चेक करें, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको फ्यूचर में आ सकते हैं इन द इंटरव्यू कि फलां का मैथमेटिकल फार्मूला क्या है, how does it do that. अगर आप कहेंगे ना कि टेन एच हाइपरबोलिक माइनस वन से वन तक है और जीरो सेंटर्ड है, उसने कहना कैसे, तो वो कैसे का आंसर ये नहीं है क्योंकि ये बनाया ऐसे गया है, उसका आंसर है due to this mathematics behind the scene, कि ये, ये कैसे कैलकुलेशन होती है, एक्सपोनेंट फलां फलां फलां, एंड आप फिर आंसर देंगे, ठीक है। समझ आ रही बात की?
कुछ लोग तो हवा में गुम हुए पड़े हैं और जमाइयाँ ऐसे ले रहे हैं जैसे मैंने पता नहीं कितनी नींद दे दी है। So binary classification neural network में कैसे होती है, मैं सिंपल आपको एक एग्जांपल दे के फिर इसको हम ख़त्म करेंगे यहीं पे। बेसिक न्यूरल नेटवर्क कुछ इस तरीके से है। अक्सर औकात Machine Learning इन दोनों चीज़ों को नहीं देख सकती क्योंकि कुत्ता बड़ा है, बिल्ली छोटी सी पड़ी हुई है। सो वो क्या करती है, टैगिंग करती है इसके अंदर और फिर बाइनरी क्लासिफिकेशन हम कर सकते हैं। अगर आप ये वाली तस्वीर दें मशीन को, उससे पूछेंगे बिल्ली है कि कुत्ता है या डॉग है या आपके पास कैट है, तो वो परेशानी में आ जाएगा Machine Learning एल्गोरिथम। ठीक है, रीज़न क्या है, इसके अंदर दो चीज़ें हैं और यूजुअली ये कैसे परफॉर्मेंस होती है, we will do it by our self इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर। हम इमेजेस को देखते हैं, इनकी तीन डायमेंशन है, ठीक है, और उसके पिक्सल हैं, कितने बाय कितने की इमेज है और उसके मैट्रिक क्या बन रहा है। ठीक है, एट द एंड हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आती है, 32 बाई 32 की इमेज है और आरजीबी तीन कलर्स हैं तो हमारे पास तीन उसके मैट्रिक्स आ गए। तो इन टोटल हमारे पास डायमेंशन ऑफ इनपुट फीचर जो है वो 372 बनती है। ठीक है, so this is how you can calculate N value, और जो हम देखेंगे भी आने वाले लेक्चर्स में, सिर्फ आपको एक आइडिया देने के लिए कि ये क्या चल रहा है। एंड एट द एंड हम एक्स को प्रिडिक्ट करते हैं वाई बताने के लिए, एक्स से वाई को प्रिडिक्ट करते हैं, सॉरी फॉर दैट। तो वो कैसे करते हैं उसके लिए हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जिसके अंदर आपको बाकायदा बताया जाएगा कि किस तरीके से आपकी इमेज क्लासिफिकेशन होती है and how we work on images, और उसको कैसे क्लासीफाई किया जाता है यूजिंग कंप्यूटर, कंप्यूटर पे कैसे करेंगे, और फिर हम इस पे अपना आगे वाली चीज़ें जो हैं उन्हें प्रोसीड करेंगे। यहाँ पे मैं, अ, स्क्रीन को अपनी को रोकता हूँ, रिकॉर्डिंग को।